भारतीय संविधान में किस अधिनियम के ढांचे को स्वीकार किया गया है? भारतीय संविधान में किस अधिनियम के ढांचे को स्वीकार किया गया है? तो भारत शासन अधिनियम 1935 के ढांचे को स्वीकार किया गया है। भारत शासन अधिनियम 1935 ढांचे को। राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले किसके पास भेजे जाते हैं? राष्ट्रपति चुनाव संबंधी जितने भी मामले होते हैं यह उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट भेजे जाते हैं। कहाँ पर? उच्चतम न्यायालय या सुप्रीम यानी कि इसको ही क्या कहते हैं? सुप्रीम कोर्ट कहते हैं। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन था? प्रथम लोकसभा अध्यक्ष इसका नाम था G B Mavalankar, G B Mavalankar. पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? पहली बार राष्ट्रपति शासन 20 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन में लागू किया गया था। पहली बार राष्ट्रपति शासन 20 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन में लागू किया गया था। संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध संबंध में संसद ने एक व्यापक नागरिकता अधिनियम कब बनाया था? तो यह 1955 में बनाया था, 1955 में बनाया था। किस देश के स्वतंत्र होने के पश्चात संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? देश के स्वतंत्र होने के पश्चात संविधान सभा की पहली बैठक 31 अक्टूबर 1947 को हुई थी। 31 अक्टूबर 1947 को हुई थी पहली बैठक। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? संविधान सभा का जो अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था वह थे सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन बना था? संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। संविधान निर्माण की दिशा में पहला कार्य या उद्देश्य प्रस्ताव था और जो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को यह प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो उद्देश्य प्रस्ताव यह जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था, जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था। भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था संविधान सभा के द्वारा, संविधान सभा के द्वारा किया गया था। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन बने थे? भारत के पहले उप प्रधानमंत्री बने थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल बने थे। सबसे लंबी अवधि तक एक ही विभाग का कार्यभार संभालने वाले केंद्रीय मंत्री कौन थे? तो वह है राजकुमारी अमृता कौर, राजकुमारी अमृता कौर। इन्होंने सबसे ज़्यादा समय तक एक ही का विभाग संभाला है।
अगला प्रश्न है, दादर एवं नगर हवेली किस न्यायालय से क्षेत्राधिकार में आते हैं? दादर एवं नगर हवेली यह मुंबई उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है। मूल संविधान में राज्यों को कितने वर्गों में बांटा गया है? मूल संविधान को राज, मूल संविधान में राज्यों को कितने वर्गों में बांटा है? तो राज्यों को चार वर्गों में बांटा है। अगला प्रश्न है, लोकसभा की सदस्यता के लिए उम्मीदवार को कितने वर्ष कम से कम होना चाहिए? तो लोकसभा की सदस्यता के लिए उम्मीदवार को कम से कम 25 वर्ष का होना चाहिए, कम से कम 25 वर्ष का होना चाहिए। जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? जब भारत स्वतंत्र हुआ यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस को कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो जेपी कृपलानी थे, जेपी कृपलानी। मूल संविधान में राज्यों की संख्या कितनी थी? मूल संविधान में राज्यों की संख्या थी टोटल 27 राज्य थे। अगला प्रश्न है कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा प्रस्तावना में किन शब्दों को नहीं जोड़ा गया था? तो वह गुट निरपेक्ष शब्द को नहीं जोड़ा गया था। किसको? गुट निरपेक्ष शब्द को नहीं जोड़ा गया था। किस राज्य में विधान परिषद की सदस्य संख्या सबसे कम है? किस राज्य में विधान परिषद सदस्यों की संख्या सबसे कम है? तो यह जम्मू कश्मीर में थी। किसमें? जम्मू कश्मीर में। भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था अपनाई गई है? भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था अपनाई गई है? तो यह ब्रिटिश संस्थात्मक संस्थात्मक प्रणाली अपनाई गई है। ब्रिटिश संस्थात्मक प्रणाली अपनाई गई है। पहला संवैधानिक संशोधन अधिनियम कब बना था? पहला संवैधानिक संशोधन अधिनियम यह उन्नीस सौ इक्यावन में बना था। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु उम्मीदवार की जो अधिकतम आयु है वह कितनी होनी चाहिए? तो राष्ट्रपति पद के निर्वाचन या चुनाव के लिए उम्मीदवार की अधिकतम आयु की कोई भी सीमा नहीं है। भारत का संविधान कब अंगीकृत किया गया था? भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था। किस वर्ष गांधी जयंती के दिन केंद्रीय प्रशासनिक प्राधिकरण की स्थापना की गई थी? तो यह 1985 में की गई थी। 1985 में केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना की गई थी। विधान परिषद को समाप्त करने वाला आखिरी राज्य कौन है? विधान परिषद को समाप्त करने वाला आखिरी राज्य है तमिलनाडु राज्य, जिसने हाल ही में इसको समाप्त कर दिया है। जवाहरलाल नेहरू ने निधन के पश्चात किसे प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया था? जवाहरलाल नेहरू के निधन के बाद किसे गुलजारीलाल नंदा ने प्रधानमंत्री पद का पद ग्रहण किया था? गुलजारीलाल नंदा ने।
राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस जिले में हुई थी? राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था की जो शुरुआत है यह नागौर से हुई थी। कहाँ से? नागौर से हुई थी। किसकी सिफारिश पर संविधान सभा का गठन किया गया था? किसकी सिफारिश पर संविधान सभा का गठन किया गया था? तो वह कैबिनेट मिशन योजना के तहत, कैबिनेट मिशन योजना के तहत संविधान सभा का गठन किया गया था। संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ छियानबे सदस्यों का निर्वाचन होना था। इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए थे? तो टोटल कांग्रेस के 208 प्रतिनिधि चुनकर आए थे। अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का बहिष्कार किस कारण से किया था? मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का जो बहिष्कार किया था वह मुस्लिम लीग मुसलमानों के लिए एक अलग संविधान सभा चाहता था, इसलिए उसने संविधान सभा का बहिष्कार किया था। भारत की संघीय व्यवस्था पालिका को किस नाम से जाना जाता है? भारत की जो संघीय व्यवस्था पालिका व्यवस्थापिका है इसके लिए संसद के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? संसद के नाम से जाना जाता है। इसमें क्या-क्या होता है? संसद में होता है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद का निर्माण कैसे होता है? तो भारतीय संसद का निर्माण लोकसभा प्लस राज्यसभा प्लस राष्ट्रपति से मिलकर बनती है भारत की संसद। संसद के कितने सदन हैं? संसद के दो सदन हैं, कौन-कौन से? लोकसभा और राज्यसभा। संसद के एक के किस सदन को प्रतिनिधि सभा कहा जाता है? तो प्रतिनिधि सभा किसके लिए? लोकसभा के लिए कहा जाता है, लोकसभा के लिए। संसद का स्थायी सदन कौन होता है? संसद का जो स्थायी सदन है वह कौन सा? राज्यसभा होता है, जिसका कभी भी विघटन नहीं किया जा सकता। भारतीय संसद का तीसरा अंग कौन सा है? भारतीय संसद का तीसरा अंग है राष्ट्रपति। संसद के दो क्रमिक अधिवेशनों के मध्य कितने समय अंतराल होना चाहिए? तो कम से कम छह माह का अंतर होना चाहिए। भारतीय संसद को कौन भंग कर सकता है? भारतीय संसद को केवल और केवल राष्ट्रपति द्वारा भंग किया जा सकता है। भारतीय संसद की प्रभुता प्रभुता किसमें प्रतिबद्ध है? भारतीय संसद की संप्रभुता है यह न्याय समीक्षा से, न्याय समीक्षा से प्रतिपादित है। भारतीय संसद की दो की संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? भारतीय संसद की दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक है यह साधारण विधेयक के लिए होती है, साधारण विधेयक में होती है। संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो उसके लिए कहा जाता है संघीय सरकार, संघीय सरकार कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि संविधान लागू होने के बाद सर्वप्रथम त्रिशंकु संसद का गठन कब हुआ था? तो यह हुआ था उन्नीस सौ में। उन्नीस सौ नवासी में त्रिशंकु संसद का गठन हुआ था। अस्थायी संसद भारत में कब तक रही थी? अस्थायी संसद जो थी यह भारत में 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक रही थी। संसद भवन का उद्घाटन कब हुआ था? संसद भवन का जो उद्घाटन है यह 1927 ईस्वी में हुआ था। 1927 ईस्वी में हुआ था। संसद भवन यानी पाइला पार्लियामेंट हाउस का उद्घाटन किसने किया था? संसद भवन का जो उद्घाटन है यह लॉर्ड इरविन ने किया था। लॉर्ड इरविन ने किया था, जो कि उस समय भारत का वायसराय था। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कम से कम आयु तीस वर्ष होनी चाहिए, तीस वर्ष होनी चाहिए। किस सदन को भंग नहीं किया जा सकता? किस सदन को भंग नहीं किया जा सकता? तो राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता। लोकसभा व राज्यसभा में गणपूर्ति संख्या क्या है? लोकसभा व राज्यसभा में गणपूर्ति की जो संख्या है वह है कुल सदस्यों का एक बटे दसवां भाग, कुल सदस्यों का एक बटे दस भाग। वह कौन सा सदन है जिसका अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता? वह कौन सा सदन है जिसका अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता? तो वह है राज्यसभा। और राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है वह कौन होता है? तो वह होता है उपराष्ट्रपति होता है, उपराष्ट्रपति होता है। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा को प्राप्त होने के कितने दिन बाद तक लोकसभा को लौटाया जा सकता है? तो वह लौटा जा सकता है चौदह दिन के अंदर लौटा जाना चाहिए। भारत में किसकी स्वीकृति के बिना कोई भी सरकारी खर्चा नहीं किया जा सकता? तो वह संसद की अनुमति के बिना कोई भी सर खर्चा नहीं किया जा सकता। राज्यसभा के सभापति की अनुपस्थिति में राज्यसभा का जो संचालन है वह कौन करता है? तो वह करता है उपसभापति करता है, उपसभापति करता है। राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव को अधिसूचना कौन जारी करता है? राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव को जो अधिसूचना है वह निर्वाचन आयोग जारी करता है, निर्वाचन आयोग जारी करता है। केंद्रीय सांसद राष्ट्र हित में राज्य सूची के विषयों पर कानून कब बना सकती है? तो वह राज्यसभा में उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई पर कब बना सकती है? राज्यसभा में उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई पर बना सकती है। राज्यसभा की दो बैठकों के मध्य समय अंतराल कितना होना चाहिए? तो अधिकतम छह माह का समय अंतराल होना चाहिए। लोकसभा का नेता कौन होता है? तो लोकसभा का नेता होता है देश का प्रधानमंत्री। लोकसभा का नेता कौन, लोकसभा का नेता कौन होता है? तो लोकसभा का जो नेता है वह लोकसभा अध्यक्ष को, ठीक है, कौन? लोकसभा अध्यक्ष को होता है, लोकसभा अध्यक्ष होता है।
नेक्स्ट है कि भूतपूर्व संसद सदस्यों को पेंशन व्यवस्था कब लागू हुई थी? भूतपूर्व सांसदों को जो सदस्य थे उनके लिए पेंशन व्यवस्था लागू सन उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुई थी। सन उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुई थी। लोकसभा में कम से कम कितने सत्र जरूरी होते हैं? लोकसभा में कम से कम वर्ष में दो बार सत्र जरूरी होते हैं। लोकसभा को कौन भंग कर सकता है? लोकसभा के लिए कौन भंग कर सकता है? तो राष्ट्रपति भंग कर सकता है लोकसभा के लिए, और यह प्रधानमंत्री की सलाह पर भंग कर सकता है। प्रोमे प्रोमेट स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? प्रोमेट स्पीकर की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है। कि, कितने दिनों तक अनुपस्थित रहने पर लोकसभा के सदस्यों की सदस्यता समाप्त हो जाती है? तो वह है दो माह के बाद में। दो माह यदि आप अनुपस्थित रहोगे तो आपकी सदस्यता को रद्द कर दिया जाएगा। किस विधेयक को केवल लोकसभा में ही पारित किया जा सकता है? किस विधेयक को केवल लोकसभा में पारित करती है? तो वह करती है वित्त विधेयक को। मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो मंत्री परिषद जो होता है वह एक लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। किस अवस्था में संसद लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकती है? किस अवस्था में संसद लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकती है? तो आपातकाल की स्थिति में बढ़ा सकती है, आपातकाल की स्थिति में बढ़ा सकती है। लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन होता है? तो लोकसभा का जो अस्थायी अध्यक्ष है इसकी नियुक्ति कौन? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देता है? लोकसभा अपना त्यागपत्र यह लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है, लोकसभा के उपाध्यक्ष को देता है। निर्णायक मत का अधिकार किसके पास रहता है? निर्णायक मत देने का जो अधिकार है यह लोकसभा अध्यक्ष के पास रहता है। ऐसी किसी विधेयक पर दो दोनों पक्ष में यदि बराबर बराबर वोट रही तो जो निर्णायक मत है उस वह लोकसभा अध्यक्ष दे सकता है। लोकसभा का सचिवालय किस से नियंत्रित होता है? लोकसभा का जो सचिवालय है यह लोकसभा अध्यक्ष से नियंत्रित होता है। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष का नाम है जी बी मावलंकर यानी गणेश वासु मावलंकर। लोकसभा का जनक किसे माना जाता है? तो लोकसभा का जनक ही गणेश बासु यानी जी बी मावलंकर को माना जाता है। लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे अनंत शयनम आनपगर। कौन थे? अनंत शय अनंत शयमन आनपगर। किस लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सबसे लंबा रहा था? किस लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सबसे लंबा रहा था? तो बलराम जाखड़ का, बलराम जाखड़ का रहा था। लोकसभा के अध्यक्ष या उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? तो वह लोकसभा का सबसे वरिष्ठतम सदस्य करता है, लोकसभा का सबसे वरिष्ठतम सदस्य करता है। राष्ट्रमंडल अध्यक्षों के सम्मेलन का पदेन महासचिव कौन होता है? राष्ट्रमंडल अध्यक्षों के सम्मेलन का जो पदेन महासचिव होता है वह होता है लोकसभा का महासचिव। संघीय मंत्रिमंडल की बैठक कब सभापति होती है? संघीय मंत्रिमंडल की जो बैठक होती है इसका सभापति कौन? प्रधानमंत्री होता है। प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितने वर्ष तक रहता है? तो प्रधानमंत्री का जो कार्यकाल है यह पाँच वर्ष तक रहता है। प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले पहले प्रधानमंत्री थे मोरारजी भाई देसाई, मोरारजी भाई देसाई। प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। किस प्रधानमंत्री ने एक बार अपने पद से हटने के बाद दोबारा पद संभाला था? तो वह थी इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी। जवाहरलाल नेहरू के बाद भारत के प्रधानमंत्री कौन बने थे? जवाहरलाल नेहरू के बाद भारत के प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा बने थे, गुलजारी लाल नंदा बने थे। संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति किसके पास होती है? संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका की जो शक्ति है यह प्रधानमंत्री के पास होती है, प्रधानमंत्री के पास होती है। सबसे कम आयु में प्रधानमंत्री कौन बने थे? सबसे कम आयु में प्रधानमंत्री कौन? राजीव गांधी बने थे, राजीव गांधी बने थे। लोकसभा में बहुमत दल का नेता कौन होता है? लोकसभा में जो बहुमत दल का नेता है वह प्रधानमंत्री होता है। कौन? प्रधानमंत्री होता है। भारत के मंत्रिपरिषद में अधिकतम सदस्य संख्या कहाँ से लिए जाते हैं? तो भारत में जो मंत्रिपरिषद है इसमें सबसे अधिकतम सदस्य लोकसभा से लिए जाते हैं और कुछ लिए जाते हैं राज्यसभा से। स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रतिरक्षा मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के जो प्रतिरक्षा मंत्री थे वह थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के जो प्रथम वित्त मंत्री थे वह थे doctor John Mathai, doctor John Mathai. क्या राज्यसभा का सदस्य मंत्री परिषद का सदस्य बन सकता है? तो यह जरूर बन सकता है, यानी कि हाँ बन सकता है।
किसी राज्य की कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित होती है? किसी भी राज्य की जो कार्यपालिका की शक्ति है यह किसमें निहित होती है? तो यह उस राज्य के राज्यपाल में निहित होती है। राज्य के राज्यपाल में नियुक्त या निहित रहती है। किसमें? राज्यपाल में निहित रहती है। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन बनी थी? भारत की पहली महिला राज्यपाल बनी थी सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू यह राज्यपाल बनी थी और यह कहाँ की? यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बनी थी। तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल Shiksha Academy को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।